मैं Kumari Raksha TGT medical from Bhuntar school new education policy के ऊपर कुछ अपने विचार साझा करना चाहती हूँ। यूँ तो ये पॉलिसी काफ़ी समय से चर्चा में है और काफ़ी हमारे अध्यापक इसके ऊपर अपनी, अपने सुझाव, अपनी इच्छाएँ प्रकट कर चुके हुए हैं। पर जो मुझे समझ आया और जो मैं समझती हूँ, उसे मैं आज इस वीडियो के माध्यम से साझा करने जा रही हूँ। पहली एजुकेशन पॉलिसी बनी 68 में, दूसरी 86 में और तीसरी ये है, जो काफ़ी गैप के बाद फ्रेम हुई। तो इन पॉलिसी के तहत क्या चेंज हुआ? बीइंग अ साइंस टीचर मैं एक साइंटिफिक एनालिसिस अपने आप से ही कर रही हूँ कि क्या बदलाव हमारी शिक्षा नीति में हुए। जो मैंने सीखा और समझा कि शिक्षा जो है, वो सवाल करना सिखाती है, सही और गलत का फैसला सिखाती है, गलत के अगेंस्ट बोलने का दम देती है हमें। अगर शिक्षा ये सब नहीं दे पा रही है तो शिक्षा शिक्षा है ही नहीं है। ये मेरा मानना है। और इसके लिए मैंने काफ़ी अपने आप से भी सवाल किए, कुछ रिसर्च की, पीछे जाके वो पुराना सिस्टम देखा अपनी स्टडी का। उस पुराने सिस्टम को मैं नए के साथ कंपेयर करके भी देखती हूँ कि कहाँ क्या परिवर्तन हुए, हमने कुछ सीखा या हम गवा चले। तो अकेले बैठ के ये मंथन होते रहते हैं कि पुराने समय में ये था तो मुझे क्या करना है, कैसे बच्चों को सिखाना है, वो सारी चीज़ें मैं कंपेयर करती रहती हूँ। मुझे किसी की किए हुए काम पे कोई सवाल नहीं लगाना है कि ये चीज़ अच्छी नहीं है या ये बुरी है, लेकिन एक छोटी छोटी चीज़ें हैं जिन्हें मैं सोचती हूँ कि जो मेरे दिमाग में चली हैं वो मैं साझा कर दूँ आगे। हमारी पुरानी एजुकेशन पॉलिसी थी 68 वाली, 86 वाली और जो अब नई है। तो इनका मैं एक हल्का सा एग्जाम्पल लूँ कि मुझे एक वीडियो बनाने के लिए कहा गया है कि आपको कार्बन एंड इट्स कंपाउंड के ऊपर न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत जो मेला ऑर्गेनाइज किए जा रहे हैं उनमें आपको अपना लेसन प्लान देना है, एक creative लर्निंग को प्रमोट करना है। तो 68 के 86 और अब की पॉलिसी में कार्बन तो कार्बन ही रह गया ना, उसने अपना स्वरूप थोड़े नहीं बदल दिया। वो 68 में भी कार्बन ही था, सिक्स एटॉमिक नंबर के साथ, फोर वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन के साथ, फाइव सिक्स इसकी यूनिक प्रॉपर्टी के साथ, ये एक तत्व ही था। 86 में भी वही रहा, अब भी वही है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। ये अपने अपने आप में जैसा था वैसा ही रहा, इसके पढ़ाने के तरीके बदले, लेकिन जो इसको करवाए जाने वाले टेस्ट थे वो 68 में भी वैसे ही थे, 86 में भी वैसे ही थे, और आज अगर मुझे करवाने को बोला जाएगा तो मैं भी वही सब करवाऊंगी।
मैं भी यही बताऊँगी कि कार्बन एक टेट्रावेलेंट है, मल्टीपल बॉन्ड बनाता है, कैटिनेशन करता है, इसके हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, saturated, unsaturated hydrocarbon, all the same thing मैं वही रिपीट करूँगी। इसको थोड़ा सा Interesting और creative वे से रिप्रेजेंट करूँगी तो दो चार एक्टिविटी करवा दूँगी, कुछ मॉडल जैसे समझा दूँगी, यही सब कर पाऊँगी। क्योंकि मेरी सोच को लिमिट कर दिया जाएगा कि आपको इसके तहत इतना ही बोलना है। जब सोच को लिमिट कर दोगे तो आपके पास इनोवेशंस कभी नहीं आएँगी। साइंस जब भी इनोवेशन करता है, सीमा के पार जाके ही करता है। अगर इसको सीमा में बाँध दिया जाएगा, साइंस में इनोवेशंस कभी नहीं होंगी, कुछ नया नहीं होगा निर्मित। चाहे गीता को समझ लो या कुरान को, गीता में भी यही कहा है, जब तुम किसी की कही हुई बातों पे चलते रहोगे, उन्हें घिस पीट के पढ़ाते रहोगे, तुम नया निर्मित नहीं कर सकते। नया तभी निर्मित होगा जब तुम कुछ अपने तरीके से करोगे, क्योंकि हर इंसान के तजुर्बे अपने हैं, अपनी सोच है और अपना समझने का तरीका है। आइंस्टाइन की इक्वेशन है E is equal to M C square को हम वैसे ही पढ़ते रहेंगे, वही करवाते रहेंगे तो शायद वहीं खत्म हो जाएँगे, उसके आगे हमसे बनाया जाना मुश्किल हो जाएगा। लेकिन ढूंढेंगे कुछ ऐसा कि हाँ, ये जो मास है ये चेंज हो रहा है, ये न्यूक्लियर रिएक्शन में इसमें कुछ चेंज आ रही है, या उस पॉइंट के ऊपर हम सोचेंगे तो इनोवेशंस आएँगी, क्योंकि मास यहाँ चेंज होता है। <clears throat> हम मास के लॉ पढ़ाते हैं, कंजर्वेशन ऑफ मास की mass remain same during any chemical reaction, ऐसा नहीं है। ये ऐसा पॉइंट है जहाँ आप चैलेंज करके एक नई खोज कर सकते हो, और जब तक पुराने ही रास्तों पे चलते रहोगे नया निर्मित नहीं होगा, इनोवेशंस कभी भी नहीं होंगी। ये गीता का भी सार है और मेरे ख्याल से मेरा भी यही सार है, मैं भी यही मानती हूँ। तो छोटी छोटी मुझे एक वीडियो बनाने के लिए कहा गया जो लगभग एक घंटे का वीडियो है, मुझे एक घंटा कॉन्टिन्यूसली बोलना है। तो एक घंटा उस स्टडी के टॉपिक के ऊपर बोलने के लिए शायद मैं तो वो सारा चैप्टर पंद्रह मिनट में विद एक्टिविटी ही क्लोज कर दूँ, क्योंकि उस चैप्टर में, उस लेसन प्लान को मैं दो घंटे तक कुछ नहीं है उसमें ऐसा पढ़ाने वाला। उसे तो मैं बिल्कुल शॉर्ट एंड सिंपल करके जो बच्चों की एबिलिटी उसको अंडरस्टैंड करने की होगी उस लेवल तक विद इन फिफ्टीन मिनट या ट्वेंटी मिनट्स में ही एक्सप्लेन कर दूँगी। रही बात साइंस में इनोवेशंस देने की, तो दुनिया भर की इनोवेशंस हम दे सकते हैं, पर हमें इन बंधनों से, इन बाउंड्री, इन सीमाओं से बाहर करना होगा। पहला है हमारा पीरियोडिक टेबल में position of hydrogen, still controversial. Hydrogen एक नॉन मेटल है जिसकी सारी प्रॉपर्टी नॉन मेटल के साथ मैच करती है, लेकिन उसको रखा गया है टॉप ऑफ द मेटल, वो भी ऐसी मेटल्स जिनके टॉप पे रखा हुआ है, एकदम हाईली रिएक्टिव मेटल्स हैं। थोड़ी सी भी हवा उनको लगी नहीं, ऑक्सीजन उनको उनके पास पहुँची नहीं कि वो धमाके के साथ फट जाती हैं। ऐसी मेटल्स के टॉप के ऊपर हाइड्रोजन को रखना खुद में ही एक चैलेंज है, और इनोवेशंस करनी है तो कुछ इन पॉइंट्स की करनी होती हैं। यही नहीं कि हमें कार्बन वही टू फोर इसकी कॉन्फ़िगरेशन ही पढ़ानी है।
इन चीज़ों को खोज के ही नया आता है, क्योंकि जिस चीज़ को हम पढ़ा रहे हैं वो एक ऐसा पॉइंट है जिसे हम सब मानते हैं केमिस्ट्री लेक्चर की this is wrong, कि हाइड्रोजन को यहाँ होना नहीं चाहिए, फिर इसको कहाँ होना चाहिए, इसकी करेक्ट पोजीशन कहाँ आती है, वो हमारे पास कोई क्लू नहीं होता, क्योंकि हम उतने लेवल तक सोचने के लिए किसी को मजबूर ही नहीं करते। हम किसी के दिमाग को इतना तैयार ही नहीं करते कि तुम सोचो कि इसको बदला जाएगा तो ये 118 एलिमेंट हिलेंगे अपनी जगह से। एक ही पोजीशन बदलते ही 118 ने हिल जाना है आपस में। जब ये चीज हम पलटेंगे तो उनकी प्रॉपर्टीज को एक सिस्टम से रखना भी होगा। तो ये इनोवेशंस होती हैं। सेकेंड इनोवेशन का पॉइंट है आइसोटोप। हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप हैं, समस्थानिक हैं, जिन्हें एक ही जगह पे रखा हुआ है, हाइड्रोजन वन उसी बॉक्स में हाइड्रोजन वाले में, लेकिन तीनों आइसोटोप की प्रॉपर्टीज डिफरेंट है। हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप, पहला आइसोटोप जो इसका प्रोटियम है, ऑर्डिनरी वाटर, दूसरा है ड्यूटीरियम, हैवी वाटर बनाता है, तीसरा है ट्रिटियम जो रेडियो एक्टिव प्रॉपर्टी के साथ है। जब तीनों आइसोटोप के कार्य अलग अलग हैं तो ये एक जगह पे कैसे? तो इनके लिए क्या एक प्रॉपर व्यवस्था नहीं होनी चाहिए हमारी इस साइंस में? इस तरीके की सोच को प्रमोट करना ही मेरे ख्याल से इनोवेशंस होती हैं। यहीं से एक नया आइडिया जनरेट करता है, नई चीज़ निकल के बाहर आती है। ये नहीं कि मैं केमिस्ट्री में सिर्फ केमिकल कंपाउंड पढ़ाऊँ, कार्बन एंड इट्स कंपाउंड, तो carbon have large number of compound because of its versatile nature, catenation, isomerism, tetravalency, multiple bonding and all the organic compounds and with their functional group. तो वो तो फिर वही जो 68 में पढ़ाया, 86 में पढ़ाया, वो आज भी कंटिन्यू है। उसमें मैं नया क्या कर सकती हूँ? ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के लेवल से कोई क्रिएशनल वीडियो एक्टिविटीज़ परफॉर्म करके उसको समझा दूंगी। फिर इन पॉलिसी में नया क्या आता है? इन पॉलिसी में नया बन के आता क्या है जिसे हम करना चाहते हैं या सारी जो इतने टाइम से चर्चा चली हुई है वो लोग करना चाहते हैं? क्योंकि ये मैं खुद से पूछती हूँ कि इसमें कहाँ परिवर्तन हो रहे हैं। चीज़ें तो वही रहेगी, परिवर्तन तो क्लासरूम की उस मेथोडोलॉजी में होना चाहिए था, जो हमें सिर्फ टीचर्स को एक कठपुतली बना के छोड़ दिया जाता है कि तुम इसी सिस्टम में इतना ही बोलोगे, इसके बाहर नहीं बोलोगे। जब ऐसी शिक्षा होगी तो वो तो कभी भी एक एक हेल्दी माइंड नहीं तैयार करेगी, वो एक सवाल पूछने वाला दिमाग तैयार ही नहीं कर पाएगी ऐसी शिक्षा। ये मेरी सोच है, मेरी समझ है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी के लिए मुझे एक लेसन प्लान बनाना है फोर्टी फाइव मिनट्स का। I think वो बहुत लंबा हो जाएगा उस तरीके से forty five minutes continuously with activity आपको बोलना है। तो यही हमें लिमिट कर दिया गया कि आपको इतना ही बोलना है, इसमें आपको कार्बन एंड इस कंपाउंड जो पर्टिकुलर टॉपिक के साथ हमें वहाँ प्रोजेक्ट कर दिया गया है कि आप यही करेंगे, फिर वहाँ क्या नया लाएंगे।
वहाँ क्या नया लाएँगे? क्या ऐसा कर देंगे कि कुछ नया ही निर्मित हो जाए? नया निर्मित तभी तो होता है जब एक आज़ाद माइंड, एक स्वच्छंद मन उठता है बहुत दूर तक। नया तो वो बनाता है। कई से ऐसी चीज़ें जहाँ इनोवेशन की जाती हैं और कई सौ ऐसे पॉइंट हैं जो इनोवेशंस के लिए आज भी खड़े हुए हैं कि जहाँ हम उस चीज़ में सुधार कर सकते हैं। लेकिन हमें तो बस कुछ लिमिटेड सी चीज़ें करनी है, जो हमें कह दिया जाएगा उसी सिस्टम में घूमना है, उसी में ही दो चार एक्टिविटीज़ करवानी है और वही वीडियो बना के हमें आगे शेयर करने हैं। तो ऐसे घुटन भरे माहौल से मुझे नहीं लगता है कि कुछ नया निकल के आएगा कभी। तो ये साइंस की इनोवेशन है जिन्हें मैं कभी सोचती हूँ कि जो परिवर्तन चाहिए होते हैं वो इन चीज़ों के ऊपर होने चाहिए। तो टॉपिक तो हमने वही पढ़ाने हैं जो पीछे से चले आ रहे हैं। जिस एटम की बात करते हो तो ऋषि कंद भी तो बता गया था ना कि एटम क्या है। कोई एटम आज नहीं बना, जॉन डाल्टन के बोलने के बाद नहीं बना, ये तो तब से जब से सृष्टि है। और ये सारे छोटे छोटे स्मॉल गॉड पार्टिकल तब से हैं, बस फ़र्क इतना है कि कोई खोज करके उनको प्रूव करता है और हो गया, नई इन्वेंशन होगी। हर चीज़ें पहले से विद्यमान हैं। तो फिर वही उसी टॉपिक पे आ जाती हूँ कि 68 की पॉलिसी, 86 की पॉलिसी और अब की पॉलिसी में क्या हम नया कर रहे हैं। अगर हम नए दिमाग को नए तरीके से हैंडल करने की एबिलिटी नहीं रखते हैं तो हमारी शिक्षा वक्त के हिसाब से होनी चाहिए, जैसे पहले थी वैसे होनी चाहिए थी। हम पढ़ाते कुछ और हैं और रियल लाइफ में होता कुछ और है। ये जो मिसमैच हमारी शिक्षा में है कि किताबों में रट्टे कुछ और लगवा देते हैं और रियलिटी में कुछ और करने को चला आता है, तो क्यों ना हमारी एजुकेशन वही हो जो हमें रियलिटी में फेस करना है। क्यों ना हम कुछ उसी तरीके का करिकुलम बना के लाएँ सामने कि बच्चा वही सीखे जो उसको बाद में समाज में करना है। पढ़ते कुछ और हैं और बाद में जाके लाइफ में कुछ और करने लग जाते हैं। तो इस तरीके की उल्ट फुल्ट एजुकेशन से मुझे नहीं लगता है कि कुछ इनोवेशंस होंगी कभी। मेरा यही सोचना है जो मुझे लग रहा था कि मुझे ये सब बोलना चाहिए, मैंने बोल दिया। और मैं ये कंपैरिजन कर भी रही हूँ कि जितने लेवल से न्यू एजुकेशन पॉलिसी की बात हो रही थी, ग्राउंड लेवल पे अगर चीज़ें वही रहेगी जो पुरानी ही थी, तो फिर ये ये सब करने की ज़रूरतें क्यों पड़ती हैं हमें? क्यों हम ये महसूस करते हैं कि हमें ये सब चेंज लानी है? बदलाव बहुत अच्छी बात है और सकारात्मक बदलाव अगर है तो उसको, उसके साथ परिवर्तित होने में कोई बुराई नहीं होती है। टेक्नोलॉजी वक्त के हिसाब से मान लेनी, अडॉप्ट करनी चाहिए, सीखनी चाहिए, सिखानी भी चाहिए। पर टेक्नोलॉजी तभी आएगी ना बन के जब माइंड हम रेडी करेंगे।
तो माइंड को तो हमने एक पर्टिकुलर सिस्टम में ही घुमाना है कि इसके बाहर तुम मत सोचना। नंबर के चारों तरफ़ घुमाना है कि तेरी परसेंटेज इतनी आनी चाहिए, इसमें इतने नंबर हैं, यही करना है तुमने। उसी के ऊपर कोई बच्चा अगर थोड़ा सा एक्स्ट्रा लिख देता है, अपनी सोच लिख देता है तो बीइंग अ टीचर हम वहाँ काटा मार के उसको ज़ीरो दे देते हैं। हम जानने की कोशिश नहीं करते, हो सकता है ये सही हो इस पॉइंट पे या इसको प्रूव करने का दम रखता हो। इस तरीके से कितनी प्रतिभाएँ हैं जो मर जाती हैं कुछ करने से पहले ही। तो ये मेरे विचार थे। अब मुझे एक घंटे का वीडियो बनाना है एक पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर। सीमाओं में रहते हुए एक लेसन प्लान तैयार करना है और मैं कोशिश करूँगी कि मैं एक घंटा उस टॉपिक को Interesting बना के बच्चों के सामने रिप्रेजेंट कर सकूँ। ऐसा नहीं है मैं कई सालों से, बीस सालों से पढ़ा रही हूँ। बीस सालों से मेरे पास नए ही बच्चे बैठे और उनके पास हमेशा एक नया आइडिया आया। उसी चैप्टर को पढ़ाते हुए एक नई चीज़ आती है एक नए दिमाग से। एक सोच आती है सामने कि बच्चा किस लेवल पे सोच रहा है जाके। इस बार फिर कोशिश करेंगे उसको और बेटर बनाने की। पर इससे पहले ये मेरे अंदर के सवाल हैं जिन्हें मैंने वीडियो के माध्यम से शेयर कर दिया हुआ है और जल्दी ये वीडियो यूट्यूब पे जाएगा।